पीसीओडी पीसीओडी ऐसी समस्या है जो महिलाओं से संबंधित है और पीसीओडी के कारण महिलाएं स्ट्रेस और डिप्रेशन में भी चली जाती हैं। तो क्या है पीसीओडी और कैसे इसका मानसिक स्वास्थ्य पर असर पड़ता है, आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। मानो तो मौज है, वरना समस्या तो हर रोज है। मैं Rajender Jodhpuria आज की इस वीडियो में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। PCOD polycystic ovary disease. PCOD ऐसी समस्या है जो महिलाओं में पाई जाती है और National Institute of Health and Research के सर्वे के मुताबिक 10% महिलाओं में पीसीओडी की समस्या पाई जाती है और पीसीओडी के कारण महिलाओं को गर्भाधारण में बहुत दिक्कत आती है। पीसीओडी में ओवरी में छोटी-छोटी सिस्ट यानी गांठें हो जाती है, जिसके कारण उनका मानसिक स्वास्थ्य और शारीरिक स्वास्थ्य प्रभावित होता है और गर्भाधारण में बहुत सारी दिक्कतें आती है और कई बार गर्भाधारण हो भी नहीं पाता है। लेकिन आज की इस वीडियो में मानसिक क्या-क्या प्रभाव पीसीओडी से ग्रसित महिला के जीवन में आते हैं उनको हम जानेंगे और उनका इलाज क्या है। तो पीसीओडी की समस्या के लक्षण इस प्रकार हैं। सबसे पहला लक्षण है चेहरे पर रोए या बाल उगाना या शरीर के अन्य अंगों पर बहुत घने बाल उगना पीसीओडी की समस्या का एक मुख्य लक्षण माना जाता है। दूसरा लक्षण है पीरियड ठीक से नहीं आना। इस महिला को पीसीओडी की समस्या होती है उसके पीरियड नियमित हो जाते हैं, या तो बहुत जल्दी आ जाते हैं या बहुत लेट आते हैं। तीसरा लक्षण होता है पीरियड के समय बहुत दर्द होना या हैवी ब्लीडिंग होना या बिल्कुल भी ब्लीडिंग नहीं होना। चौथा लक्षण होता है वजन का बढ़ना। तो ये कुछ लक्षण रहते हैं पीसीओडी की समस्या के। अब जानते हैं पीसीओडी होने के कारण क्या हैं। सबसे पहला कारण रहता है तनावपूर्ण जीवन। जिन महिलाओं के जीवन में तनाव, चिंता या फ्रस्ट्रेशन है उनको पीसीओडी की समस्या होने की संभावना ज्यादा रहती है। बदला हुआ लाइफस्टाइल, जो महिलाएं बदले हुए लाइफस्टाइल का सामना करती हैं, जैसे शिफ्ट में काम करती हैं या देर रात तक जगती हैं, देर रात तक काम करती हैं, तो ऐसी महिलाओं को पीसीओडी की समस्या का ज्यादा सामना करना पड़ता है। जो महिलाएं लेट नाइट तक जगती हैं या शिफ्ट में काम करती हैं या शिफ्ट से संबंधित कार्य करती हैं, उनके जीवन में पीसीओडी की समस्या ज्यादा आती है। इसके अलावा अन्य कारण, जो महिलाएं स्मोकिंग करती हैं या ड्रिंकिंग करती हैं, उनको भी पीसीओडी का सामना ज्यादा करना पड़ता है। तो ये कुछ कारण रहते हैं। इसके अलावा कुछ बायोलॉजिकल और हेरिडिटरी फैक्टर भी पीसीओडी के लिए जिम्मेवार होते हैं। जैसे आपके परिवार में आपके माता या किसी अन्य रिश्तेदार को पहले ये पीसीओडी की समस्या रही है, तब भी आपके अंदर होने की संभावना ज्यादा हो जाती है। लेकिन इसका इलाज मेडिकली और साइकोलॉजिकली संभव है। सबसे पहले आपने गायनोकोलॉजिस्ट से मिलना है, उससे बात करनी है, अपने शरीर की जांचें करवानी है और दवाओं का या चिकित्सक के परामर्श से इलाज लेना है और साथ ही साथ काउंसलिंग और साइकोथेरेपी का सहारा भी लेना है, क्योंकि पीसीओडी के कारण महिलाओं में डिप्रेशन, तनाव, चिंता, अन्य साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम अक्सर देखने को मिलती है। तो आपका जीवन सुखमय हो जाए, जीवन आपका हंसी खुशी बीते, इसके लिए आपको हिप्नोथेरेपी, सीबीटी, भागवत गीता थेरेपी और माइंडफुलनेस थेरेपी भी लेनी होगी। इसके लिए आप मुझसे बात भी कर सकते हैं। मानो तो मौज है, वरना समस्या तो हर रोज है। अगर आप पीसीओडी से संबंधित और अधिक वीडियोस देखना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए, मैं और बहुत सारे वीडियोस इस टॉपिक पर आप तक पहुंचाता रहूंगा। शुक्रिया।